नए साल की शाम दो हजार चौबीस की उज्ज्वल चमक में रोहन जीवंत उत्सव के बीच खड़ा था। सभी लोग बहुत धूम धाम से खुशिया मना रहे थे। वही एक बीस वर्षी ये युवा रोहन भी अपनी खुशियों को मना रहा था। मानो जैसे उसकी खुशी का कोई ठिकाना ही ना हो। लेकिन जैसे ही घड़ी आधी रात के करीब पहुंची, रोहन के विचारों ने एक अप्रत्याशित मोड ले लिया, जिससे उसकी विजय की यात्रा के दौरान यादों की एक श्रंखला खुल गई। जैसे ही रात का आकाश आतिश बाजी से जगमगा उठा, रोहन का मन उस समय में चला गया, जब उसके बचपन पर अंधेरा चाया हुआ था। अतीत की बुरी छवियां सामने आई, जिसमें उसके बचपन में जब उसकी उमर मात्र चार साल की थी, उसकी मासूमियत मिर्गी दौरे जैसी लाई-लाज बीमारी की क्रूर शुरुआत से चखना चूर हो गई थी। कई बड़े और नामी अस्पतालों, विशेश अज्जों के साथ परामर्ष की भूल भुलया ने परिवार को वित्तिय संकट में डाल दिया था। बड़े अस्पतालों के सामूहिक प्रयासों और उनके परिवार पर भारी वित्तिय बोज के बावजूद और कई अंग्रेजी दवाईयों से भी रोहन के मिर्गी दौरे जारी रहे। यहां तक की शरीर में कई सारे साइड एफेक्ट भी हुए। एक दिन मानोनियती द्वारा निर्देशित रोहन की नजर एक ऐसे वीडियो पर पड़ी जिसने उसके जीवन की दिशाही बदल दी। उस वीडियो में उसे नीरज क्लिनिक की नीले रंग की भव्य इमारत देखी जिसमें मिर्गी रोग का आयूरवेदिक इलाज के बारे में बहुत ही अच्छा वर्णन किया हुआ था। रोहन ने अपने पिता जी के साथ तुरंत ही नीरज क्लिनिक रिशिकेश पहुँच गए। जिसने अस्पताल की दीवारों को रिशिकेश की हरी भरी हरियाली से बदल दिया है। जैसे जैसे दिन महीनों में बदलते गए, रोहन को अपनी सेहत के साथ एक गहरा संबंध पता चला, जो मेडिकल शब्द जाल की सीमाओं से परे था और रोहन अगले ही दो वर्षों में स्वस्थ जीवन व्यतीत करने लगा। अब नए साल की पूर्व संध्या दो हजार चौबिस के उल्लास के बीच, रोहन ने तौरे से मुक्त वर्ष की खुशी का आनंद लिया, जो की नीरज क्लिनिक की उपचार शक्ती का एक प्रमाण है। उनकी यात्रा की एक मूख प्रार्थना में बदल गई। मिर्गी से जूझ रहे अन्य लोगों के लिए उसी आश्रय में सांत्वना पाने की एक गंभीर प्रार्थना, जिसने उन्हें जीवन का नया पट्टा दिया था। कृतज्यता से भरे हृदय के साथ जैसे ही आधी रात हुई, रोहन ने अपने परिवार को गले लगा दिया। उन्होंने मिर्गी की महामारी के अंत्ध की कामना की और इसी तरह की लड़ाई लड़ने बालों को दौरे के बंधनों से मुक्त होकर नए साल की सुबह का जश् जो नए साल की पूर्व संध्या पार्टी की दिवारों से परे गूंजती रहे। उनकी यात्रा की गूंज दूसरों को नीरज क्लिनिक के आयुरवेदिक उपचार को अपनाने, अपने स्वयम के संगहर्षों के पन्ने पलटने और आशा और उत्सव से भरे दिनों के साथ नए साल का स्वागत करने के लिए प्रेरित करे। आओ मिलकर प्रण ले की नीरज क्लिनिक के उद्देश्य मिर्गी मुक्त भारत में सहयोग दे और सभी मिर्गी से पिढ़ित मरीजों को नीरज क्लिनिक से आयुरवेदिक दवा के लिए प्रेरित करे। ताकि वो सब भी र पापस भी जा सकते हैं।